Students, welcome back to Sandipani Educational Academy. चलो लास्ट वीडियो में हमने हमारा चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट किया था इंग्लिश ग्रामर में कंपैरिजन ऑफ एडजेक्टिव वाला स्टार्ट किया था। उसमें मैंने आपको बताया था कि मैं आपको तीन डिग्री सिखाऊंगी, पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री। तो ये डिग्री का पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाती हूँ, ओके। तो आपको सुनना है अच्छे से। पहले हम देखेंगे पॉजिटिव डिग्री। तो पॉजिटिव डिग्री में क्या होता है, जब दो लोग सेम सेम होते हैं तो वो दोनों की कंपैरिजन करने के लिए हम पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करेंगे, ओके। जैसे कि एज टॉल एज आई, जैसे मेरे जैसे ही वो टॉल है। एज टॉल एज यू, तुम्हारे जितने ही वो टॉल है, तुम्हारे जितने वो शॉर्ट है। तो जब ऐसे दो दो लोगों के बीच में कंपैरिजन होती है और दोनों को हमें इक्वल बताना है, इक्वल कंपैरिजन यहाँ पे लिखा है ना, जब दोनों को हमें इक्वल कंपैरिजन करना है तब हम किसका यूज़ करेंगे, पॉजिटिव डिग्री का। पर जब हम दो लोगों के बीच में हमें किसी एक को क्वालिटी वाला दिखाना है, यानी किसी एक को हमें ज़्यादा दिखाना है, देखो degree so as quality as being more than something else. जब दो लोगों के बीच में हमें किसी एक को ज़्यादा बेहतरीन दिखाना है, एक को ज़्यादा अच्छा दिखाना है, तो तब हम कंपेरेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। और उसके बाद है सुपरलेटिव डिग्री। तो सुपरलेटिव डिग्री में क्या होता है, superlative degree shows a quality as being the most of the least, the best for the worst comparison to all others. जब बहुत सारे लोग होते हैं, यानी कि जे मैं आपको एग्जांपल देती हूँ तीनों डिग्री का, तो आपको एकदम कंप्लीट समझ में आ जाएगा। आपके क्लास में दो लड़के हैं, एक आप हो और एक आपका फ्रेंड है। तो आपको और आपका फ्रेंड दोनों को सेम सेम इक्वल कंपैरिजन करना है, दोनों को सरखा दिखाना है, तो हम पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। जब आप दोनों में से आपको या आपके फ्रेंड को अच्छा दिखाना है, किसी एक को अच्छा दिखाना है, तो हम कंपेरेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। और जब पूरे क्लास में से किसी एक को अच्छा दिखाना है तब हम सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे, यानी सभी लोगों में से किसी एक को अच्छा दिखाना है तो तब हम सुपरलेटिव का यूज़ करेंगे। तो ये आपको क्लियर हो गया तीनों डिग्री। अब पॉजिटिव डिग्री में जो आएगा तो वो आएगा टॉल, एज टॉल एज ऐसे आएगा। कैसे आएगा, एज टॉल एज आएगा। सुपरलेटिव डिग्री में उसके पीछे E R, sorry comparative degree में ई आर लगता है तो वो टॉलर बन जाता है, और सुपरलेटिव डिग्री में ई एस टी लगता है तो वो टॉलेस्ट बन जाता है। जैसे शॉर्ट, पॉजिटिव में शॉर्ट रहेगा, कंपेरेटिव डिग्री में शॉर्टर हो जाएगा, सुपरलेटिव डिग्री में शॉर्टेस्ट हो जाएगा, ऐसे ई एस टी लग जाएगा, उसमें ई आर लग जाएगा।
जैसे लाइक तो लाइकर लाइकेस्ट ऐसे बन जाएगा। उसके बाद है लार्ज तो उस यहाँ पे लार्ज रहेगा, यहाँ पे लार्जर, यहाँ पे लार्जेस्ट बन जाएगा। काइंड तो काइंडर, काइंडेस्ट ऐसे बनेगा। देखो यहाँ पे आपको समझा है, यहाँ पे आपको अच्छे से समझ आएगा। ये पॉजिटिव, ये कंपेरेटिव और ये सुपरलेटिव डिग्री है। तो काइंड तो काइंड का काइंडर, काइंडेस्ट हो गया। नॉबल तो नॉबलर, नॉबेलेस्ट। लार्ज तो लार्जर, लार्जेस्ट ऐसे हो गया। अब जब वाई वाला आएगा तो तब क्या करेंगे, वाई का आई करके ई आर लगाएंगे। जैसे लेजी तो lazier, laziest, greedy, greedier, greediest. Fat तो जब फैट, थिन, रेड ऐसे आएंगे ना तो इसको क्या करेंगे, टी को हम डबल करेंगे। फैट तो फैटर ने फैटेस्ट, टी को डबल करके ई आर लगाएंगे, एन को डबल करके ई आर लगाएंगे, डी को डबल करके ई आर और ई एस टी लगाएंगे। तो ये सब आपको अच्छे से पढ़ लेना है। और ये हम कब करेंगे वो भी मैं आपको बता दूं। Short words ending with a constant sound double the last letter and then add E R and E S T. क्या करना है, जो हमारा वर्ड है उसका जो लास्ट वाला है वो कांस्टेंट होएगा और उसके आगे जो होगा वो वॉवेल्स होएगा, तो तब हम ऐसा करेंगे। जैसे यहाँ पे देखो ये कांस्टेंट है, ये वॉवेल्स है, तो यहाँ पे हमने किया। ये कांस्टेंट है, ये वॉवेल है, तो यहाँ पे किया। ये कांस्टेंट है, ये वॉवेल है, तो जब ऐसा आएगा तब हम ऐसे करेंगे, जो लास्ट वाला है उसको डबल करके ई आर और ई एस टी लगाएंगे। जब वाई आएगा तो वाई का हम आई करके ई आर और ई एस टी लगाएंगे। जब ई आएगा तो खाली आर लगाएंगे, खाली एस टी लगाएंगे। और जब आर ये सब नहीं होगा तो हम ई आर और ई एस टी लगाएंगे। ये ये आपको समझ में आया। उसके बाद जब डबल सिलेबस वाला आता है, then two syllabus add more and most, जैसे कि एक्सपेंसिव, तो यहाँ पे दो सिलेबस बन गए, एक्स एक्सपेन और सिव, दो दो वर्ड अलग अलग बनते हैं, तो तब हम कंपेरेटिव डिग्री में मोर का यूज़ करेंगे और सुपरलेटिव डिग्री में मोस्ट का यूज़ करेंगे। More expensive, more most expensive. यहाँ पे हम एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिएस्ट ऐसे नहीं बना सकते, बोलने में भी वो ठीक नहीं है, आपको खुद ही समझ आ जाएगा। डिफ़िकल्ट तो डिफ़िकल्टर, डिफ़िकलेस्ट ऐसे नहीं बोलते, more difficult, more most difficult. Diffi और कल्ट दो सिलेबस अलग पड़ गए, तो तब हम ऐसा करेंगे। और कोई कोई वर्ड ऐसे होते हैं कि जिसके इरेगुलर मीनर होते हैं, यानी गुड तो इसमें गुडर, गुडेस्ट, मोर गुडर ऐसे नहीं होता। गुड तो उसका कंपेरेटिव बेटर होता है, सुपरलेटिव बेस्ट होता है। बैड तो उसका कंपेरेटिव वॉज होता है, सुपरलेटिव वॉस्ट होता है। लिटल का लेस्ट और लिस्ट। फा फार का फर्दर फार फर्देस्ट मच का मोर मोस्ट ओल्ड का ओल्डर और ओल्डेस्ट ऐसे होएगा, ठीक है? तो ये पॉजिटिव कंपेरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री का आपको सारा कंसेप्ट ये पढ़ोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। और इसकी जो एक्टिविटी बाकी रही है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है स्टूडेंट?